फ्रेंड्स, मैं तारा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज आपके लिए ये डोर मैट लेके आई हूँ। डोर मैट बना लीजिए इसको, चाहे आप आसन बना लीजिए बैठने के लिए, आप इस वूल से कुछ भी बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। और फ्रेंड्स, जो इसके अंदर वूल लगी है वो 400 ग्राम के लगभग वूल लगी है। तो जो भी वूल मैं आपको बताऊंगी वो 400 ग्राम के लगभग आप इस मैट को बना सकते हैं। और कितने इंच तक ये लंबा और चौड़ा है वो मैंने लास्ट में आपको बताया हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस मैट को बनाने के लिए हमें मैट कह लीजिए, आसन कह लीजिए, आप पूजा रूम के लिए आसन भी बना सकते हो इसको। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जो क्रोशिया हुक लिया हुआ है वो देखिए, मैंने यहाँ पे, अगर आपको दिखाई दे रहा होगा, कैमरा कैच नहीं कर रहा थोड़ा, यहाँ यहाँ जो क्रोशिया हुक है six point zero M M का है, मतलब छः इंच का एम एम का मेरा क्रोशिया है। आप यहाँ पे पाँच एम एम का भी ले सकते हैं। तो देखिए ये काफ़ी मोटा है। और ये देखिए, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, यहाँ लोकल मार्केट में नहीं मिला। और ये वूल भी मैंने ऑनलाइन परचेज़ की है, वैसे ये मार्केट में भी मिल जाती है ईज़िली। लच्छी वाली वूल है ये, कोई गोले वाली वूल होती है। और इसको ख़रीदने के लिए आपको वर्धमान की ब्लैंकेट वूल बोलना पड़ेगा। ब्लैंकेट वूल होती है, इससे आप बेबी के कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो जैसे ब्लैंकेट बना लीजिए, टेबल मैट कवर बना लीजिए, कोई भी चीज़ बना लीजिए आप इसके अंदर। तो मैं यहाँ पे मैट बनाने जा रही हूँ। तो देखिए, हमने सबसे पहले मैट बनाने के लिए हम हर क्रोशिया वर्क करने से पहले गांठ लगाते हैं। तो देखिए गांठ हमने कैसे लगानी है, ऐसे करेंगे और यहाँ पे हमने ऐसे गांठ लगा दी। और यहाँ पे मैं चार चैन बनाऊंगी, एक दो तीन चार, चार चैन बना ली आपने। और यहाँ पे पहली चैन में आपने इसको ज्वाइंट कर देना है, जोड़ देना है, सिंगल क्रोशिया से जोड़ना है। ये देखिए यहाँ पे जोड़ा। अब आपने तीन चैन बनानी है, एक दो तीन। तीन बनाने के बाद आपने यहाँ पे अंदर इसके गोलाई में डबल क्रोशिया बनाना है। एक हमारी चैन होगी, एक डबल क्रोशिया, फिर हमने एक डबल क्रोशिया और बनाना है ऐसे। तो ये हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। अब यहाँ एक की चैन बनाऊंगी, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाऊंगी, एक दो और तीन। तीन बार फिर डबल क्रोशिया बनाए और अब फिर मैं एक चैन बनाऊंगी। तो ऐसे रिपीट करके मैं चार बार यहाँ तीन तीन के डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो देखिए मैंने चार बार यहाँ पे देखिए एक एक की चैन रख के तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए और ये मेरे एक दो तीन चार चार बन गए। अब मैंने यहाँ पे देखिए एक चैन लेनी है और जो मेरी पहली वाली चैन थी, तीन वाली चैन, उसके अंदर मैंने इसको सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे लास्ट वाली चैन पे, तीसरी चैन पे इसको ऐसे जोड़ देंगे। ये देखिए जोड़ दिया सिंगल क्रोशिया से। अब हमने यहाँ पे आना है तो हमने क्या करना है, यहाँ अगले वाले में भी सिंगल क्रोशिया डाल के ऐसे निकाल देंगे। फिर हमने बीच में आना है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ भी सिंगल क्रोशिया चला देंगे। अब जो हमने एक एक चैन रखी है, यहाँ पे हमने तीन की चैन और यहाँ पे तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीन बार डबल क्रोशिया बनाया, फिर हमने एक चैन ली और यहीं पे फिर तीन बार और बनाएंगे, एक दो और तीन। तो यहाँ पे हमारा छः बार हो गया, लेकिन हमारी तीन के बाद एक चैन आ गई। अब एक चैन लेंगे और अब तीन छोड़ के ये अगले वाले में तीन बार फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर एक चैन लेके यहीं पे तीन बार और बनाएंगे। यहाँ पे छः बार डबल क्रोशिया हो जाएगा हमारा। देखिए छः बार हो गया, एक चैन बनाएंगे, फिर यहाँ पे तीन छोड़ के बीच में, तो हमने ये राउंड ऐसे ही करना, फिर अगली बार फिर तीन छोड़ के यहाँ पे बनाना है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे, यहाँ पे भी मैं छः बार बनाऊंगी, लेकिन बीच में सिर्फ हमने तीन बार बनाने के बाद एक चैन लेनी है। तीन बार बनाया, एक चैन ली, फिर यहाँ पे तीन बार और बनाएंगे डबल क्रोशिया। जो बिगनर हैं इसको आराम से बना सकते हैं, इसमें कोई डिज़ाइन नहीं है, डबल क्रोशिया का यूज़ किया हुआ है, आप इसमें कोई भी चीज़ बना सकते हैं। देखिए यहाँ बना लिया, अब एक की चैन और अब यहाँ तीन छोड़ के, यहाँ पे तीन छोड़ के यहाँ पे बनेगा। तो देखिए लास्ट में एक चैन लेंगे और यहाँ पे जो तीसरी हमारी चैन है स्टार्टिंग की, उसके अंदर सिंगल क्रोशिया से इसको जोड़ देंगे ऐसे। तो देखिए अब आपका ऐसे लुक में आ रहा है। देखिए एक दो तीन चार, चार बनाए थे। अब हमने क्या करना है, इन तीन तीन को छोड़ के यहाँ पे भी छः डाले, यहाँ पे भी छः डाले, यहाँ पे भी छः और यहाँ पे भी छः, तो चार कोने हो गए हमारे।
अब देखिए हमने क्या करना है, यहाँ बीच में लेके आना है इसको, लेकिन हमें पहले यहाँ पे अगले वाले में सिंगल क्रोशिया से ऐसे कर देंगे, फिर बीच में जाएंगे सिंगल क्रोशिया से ऐसे कर देंगे और यहाँ पे तीन की चैन बनाएंगे। अब फिर मैं यहाँ छः बार डबल क्रोशिया बनाऊंगी, लेकिन तीन बनाने के बाद एक की चैन लेनी है। दो और तीन। देखिए अब क्या करना है हमने, देखिए यहाँ पे जो हमारी खाली जगह है, क्योंकि ये कोने हैं, यहाँ खाली जगह है, तो यहाँ पे एक चैन लेके यहाँ पे भी तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होने जा रहा है। देखिए तीन बनाई और एक की चैन ली और अभी यहाँ पे छः बार जो कोने हैं हमारे चारों, उनमें हमने छः बार डबल क्रोशिया बनाना, लेकिन हमने तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक की चैन लेनी है और फिर दोबारा उसी के अंदर तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा ब्लैंकेट या डोर मैट बनता है इसका, तो आप भी ट्राई करिए। देखिए अब आपने ऐसे राउंड निकालना है, यहाँ बीच में आपने तीन बनाने हैं और यहाँ पे छः, यहाँ तीन, यहाँ छः, यहाँ तीन, ऐसे करना है। पूरा राउंड निकाल देती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे राउंड कंप्लीट कर लिया। एक की चैन ले लेंगे यहाँ पे और यहाँ पे तीसरी चैन के अंदर स्टार्टिंग में जो हमने करी थी सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे ऐसे। तो देखिए कुछ ऐसे लुक में आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे छः छः हो गए हमारे और बीच में एक एक हो। अब मैंने यहाँ पे भी बीच में आना है, तो देखिए कैसे करना है। सिंगल क्रोशिया से फिर यहाँ पे छः बनाएंगे, लेकिन तीन की चैन बनाएंगे और फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बार, तो हमारा तीन बार हो जाएगा। एक चैन हो गई हमारी ये तीन की, ये देखिए तीन हो गए, एक चैन लेंगे फिर तीन यहाँ पे बनाएंगे। देखिए तीन बार बना लिया। अब हमने यहाँ एक की चैन लेके देखिए हमने बीच में ये तीन की बनाए हुए, तो यहाँ भी हमने अब तीन बार डबल क्रोशिया बनाना है। बहुत ही आसान पैटर्न है, बस आपने डबल क्रोशिया ही चलाते हुए जाना है। तीन बनाए और आपने एक की चैन लेनी है। अभी यहाँ से यहाँ बनाना है।
फिर आपने एक ही चैन लेनी और यहाँ पे छः बनेंगे, लेकिन तीन बनाने के बाद आपने एक चैन लेनी है। इसी के अंदर तीन बार और बनेंगे। तो देखिए आप, आपका पैटर्न कुछ इस तरह बनेगा। जैसे आपका पहले एक आया था, अब ये दो आए हैं, तो आपने इस राउंड को भी ऐसे ही निकालना है। यहाँ पे एक ही चैन और लास्ट में हमने इसको इस चैन के अंदर, तीसरी चैन के अंदर जोड़ देना है। तो देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह आएगा, बहुत ही बढ़िया है। देखिए कुछ इस तरीके से आएगा। अब देखिए हमने यहाँ पे एक बनाया था, यहाँ पे एक बनाया था, इसके आसपास दो हो गए। अब जो हमारा ये राउंड आएगा, जो अगला राउंड आएगा, इसके बाद दो के बाद ये राउंड आएगा, तो यहाँ पे एक, यहाँ छः तो यहाँ बनेंगे, ये हर बार बनेंगे चारों कोनों में, और तीन यहाँ पे बनेंगे, तीन यहाँ पे बनेंगे, तीन यहाँ पे बनेंगे, तो यहाँ पे तीन बार बनेंगे, तीन तीन, लेकिन एक एक की चैन आएगी बीच में। तो एक ये, दो ये, तीन, चार, पाँच, छः, ऐसे राउंड करके आप अपने मैट को कितना भी बड़ा कर सकते हैं। तो मैं कम से कम यहाँ दस राउंड निकाल के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने लास्ट में राउंड निकाल लिया अपना, लास्ट का ये एक चैन लूँगी और यहाँ पे तीसरी चैन के अंदर इसको जोड़ दूँगी। और देखिए मैंने यहाँ पे दस राउंड कंप्लीट कर लिए हैं। ये देखिए यहाँ से दिखा देती हूँ, क्योंकि छः के ये हमारे, ये छः साइड के हैं, तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, तो ये दस हो गए हमारे तीन तीन के। तो ये काफ़ी बड़ा बन गया है, देखिए काफ़ी बड़ा बन गया है। तो इतना ही मैं बनाऊंगी और यहाँ पे अब मैंने इसको किनारी लगानी है। तो आप इतने राउंड निकाल लीजिए इसके। और यहाँ पे किनारी लगाने के लिए हमें पहले यहाँ पे सिंगल क्रोशिए से यहाँ पे यहाँ जाना बीच में, फिर सिंगल क्रोशिया। अब हमने देखिए कोना है हमारा ये है, यहाँ पे ये कोना है, तो हमने क्या करना है यहाँ पे देख लीजिए, एक बार मैं यहाँ पे भी सिंगल क्रोशिया चला के यहाँ पे, तो देखिए इस तीन के पास चली जाऊंगी जहाँ छः थे। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन की चैन बना लेंगे और यहाँ से ही मैंने तीन और बनाने डबल क्रोशिए।
तीन और चार। तो चार डबल क्रोशिया हो गए मेरे ये। अब इन चार डबल क्रोशियों को मैंने क्या करना, देखिए यहाँ पे एक, दो और यहाँ तीन, ये वाला हमारा तीन, तीसरे के ऊपर हमने सिंगल क्रोशिए से जोड़ देना है और इसको ऐसे निकाल देना है। तो ये हमारी लूप सा आ जाएगा। ऐसे ही मैंने एक, दो, तीन की चैन बना के अब हमने यहाँ पे डालना है, यहाँ पे, ये अंदर इसके, यहाँ पे तीन बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो, तीन, चार, चार बनाया और फिर हमने एक, दो, तीन, तीन, तीसरे के ऊपर हमने सिंगल क्रोशिए से इसको जोड़ देना ऐसे ऐसे देखिए ऐसे आ जाएगा ये बन के, ये देखिए। और जब भी आपका धागा ख़त्म हो गया हो, जैसे मेरा अब धागा ख़त्म होने वाला है गोला है देखिए, तो हमने दूसरे गोले के साथ इसको कैसे अटैच करना ये भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए जैसे ये है और ये हमने नॉर्मल जैसे हम गांठ लगाते हैं ऐसे, तो हमने इसको गांठ लगा देनी है, क्योंकि कई लोगों का कमेंट्स आता है फिर बाद में कि दूसरा धागा कैसे लगाएं, तो ऐसे। और जो भी आपका धागा रह जाए, देखिए यहाँ पे जो भी धागा रह जाए, यहाँ पे मैंने गोला लगाया था तो ये थोड़ा सा धागा रह गया ऐसे, तो हमने क्या करना है, यहाँ से क्रोशिया डाल के इस धागे को अंदर कर देना है, ऐसे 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 डालेंगे ऐसे, तो ये धागा अंदर हो जाएगा, ऐसे अंदर हो जाएगा और पता नहीं चलेगा कि कहाँ हमने ज्वाइंट किया था धागा। तो यहाँ पे देखिए ऐसी किनारी बनानी है हमने अब पूरे पूरे के अंदर ये चौकोर में, जैसे स्क्वायर में है ये, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाऊंगी और यहाँ पे तीन बार और डबल क्रोशिया बनाऊंगी, तीन और चार, चार हो गई। अब हमने यहाँ पे एक, दो, तीन छोड़ के सिंगल क्रोशिया से इसको जोड़ देना है ऐसे। फिर हमने तीन की चैन बनानी और यहाँ पे, यहाँ पे तीन बार और डबल क्रोशिया बनाने हैं।
देखिए, तीन बार बनाए और ये चौथी बार। और यहाँ भी हमने एक, दो, तीन छोड़ के तीसरे के ऊपर सिंगल क्रोशिया से। अब देखिए हमारे दो धागे इस तरफ आ गए क्योंकि हमने यहाँ जोड़ा है, इनको भी हम क्रोशिया से अंदर कर लेंगे। तो ऐसे इसके ऊपर हमने पूरे के ऊपर ये किनारी बनानी है, यहाँ से पूरे के ऊपर बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। एक, दो, तीन, तीन बनाने के बाद हमने देखिए यहाँ पे, क्योंकि हमने हर लूप ऐसे बनाया है, तो यहीं पे यहाँ पे हमने तीन बार और बनाना है। तीन की हमारी चैन हो गई, एक वो बन गया और तीन और बनाएंगे, दो और एक तीन, और एक चैन वाला हो गया तो चार हो गए ये हमारे। अब यहाँ पे हमने इस किनारे पे जाके यहाँ जोड़ देना है इसको, ये देखिए, और अपनी ऊन को तोड़ देंगे क्योंकि हम लास्ट में आ गए हैं। देखिए अब हमने इस ऊन को पीछे की साइड से ऐसे ले लेना है। और देखिए फाइनली जो मेरे लुक है इसकी तो ऐसी आएगी। देखिए, ये देखिए, ये देखिए जो किनारी लगाई थी हमने कितनी सुंदर लग रही है। ये देखिए तो बहुत ही प्यारा बना हुआ है। और अगर मैं इसकी चौड़ाई और लंबाई नाप के दिखाती हूँ आपको, तो देखिए इंची टेप से मैं दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ देखिए इंची टेप के साथ मैं यहाँ से लेके यहाँ तक 25 इंच के करीब आ रही है इसकी लंबाई, और उतनी इसकी चौड़ाई है जितनी इसकी लंबाई है, यहाँ से यहाँ तक। और उतनी क्योंकि हमने स्क्वायर बनाया तो 25-25 इंच के करीब इसकी लंबाई और चौड़ाई आई है। तो चलिए फ्रेंड्स बनाइए और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो आपके यूज़फुल लगी हो तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.